जब तक दुल्हा साथ है, क्या बाराती शोक मना सकते हैं? किंतु वे दिन आएँगे जब दुल्हा उनसे बिछुड़ जाएगा, उन दिनों वे उपवास करेंगे। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय नौ, पद संख्या पंद्रह। आज का शुभ संदेश, प्रभु की स्तुति करो वो भला है। प्रभु की स्तुति करो वो भला है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, यूहन्ना के शिष्य प्रभु के पास आते हैं और उनसे प्रश्न पूछते हैं, हम लोग और फारसी उपवास किया करते हैं, आपके शिष्य क्यों नहीं करते हैं? और यही प्रश्न फारिसियों ने भी प्रभु से किया था, क्योंकि पुराने व्यवस्थान में यहूदी लोग और यह उनकी एक प्रथा थी, उपवास करना, परहेज करना। और स्वयं प्रभु यीशु ने भी उपवास किया था चालीस दिन और रात, और उन्होंने प्रक्रिया को मान्यता दी थी। लेकिन आज का सुसमाचार में यह प्रश्न क्यों पूछा जाता है? फारिसी लोग और यूहन्ना यूहन्ना के शिष्य शायद ही उपवास दूसरों को दिखाने के लिए करते थे, ना कि उपवास परहेज इसलिए कि वो प्रभु को और अनुभव करें, प्रभु के और करीब आएं। उनके अंदर एक दिखावे की भावना थी। इसलिए प्रभु अपने शिक्षा से उनको स्पष्ट करते हैं, उपवास यानी अपने मन को, अपने हृदय को शुद्ध करना, विचार को शुद्ध करना, अपने विचारों को काबू में रखना, और ये सब उपवास मदद करता है, ना कि उपवास हम दूसरों को दिखाने के लिए, उनको परेशान करने के लिए, या यदि वो नहीं करते हैं उनको जबरदस्ती करने के लिए। दूसरा लाभ भी उपवास का वो ये है, हमें स्वास्थ्य लाभ भी मिलता है।
यह प्रभु आज आध्यात्मिक परहेज उपवास की बात करते हैं, जो हमारे अंदर वो भावनाएं हैं जो दूसरों के विरुद्ध है, गुस्सा, ईर्ष्या, मलिनता, उनको काबू में रखने के लिए उपवास करने की बातें करते हैं। आज हमें प्रभु से प्रार्थना करना है, कृपा मांगनी है। हम उपवास दूसरों को दिखाने के लिए नहीं, प्रभु को अनुभव करने के लिए करें। आमीन।